महाशिवरात्रि की शुभकामनाएँ दोस्तों। तो हमारे मंदिर में बहुत ही सुंदर सा आयोजन किया हुआ था। शिव रात्रि के जो शिवरात्रि के फंक्शन पे अमरनाथ बाबा के दर्शन का सौभाग्य हमें मिला। बहुत ही अच्छा आयोजन किया हुआ था। संध्या वंदना वंदना के लिए जैसे ही हम पहुँचे प्रदोष काल के समय पे तो वहाँ पे हमने देखा कि अमरनाथ बाबा के शिवलिंग का निर्माण किया जा रहा है। तो बहुत ही अच्छा लग रहा था और जो ओमकार को दीप से सजाया गया था तो इतना सुंदर लग रहा था और बहुत सी भीड़ लग गई थी, बहुत ही भीड़ थी। सबको उत्साह हो रहा था, सब ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय के नारे गुज रहे थे। सभी ये जो इतना सुहावना सा दृश्य था उसे कैप्चर करने में लगे हुए थे और हम फिर मंदिर के अंदर प्रवेश किया। मंदिर भी खूब अच्छा सजाया हुआ था और प्रदोष काल के समय में सभी पहुँच गए थे भक्तजन पूजा वंदना करने के लिए। तो सभी लगे हुए थे और महाराज सबको कह रहे थे कि भाई अभी आरती का समय हो रहा है तो थोड़ा जल्दी करे, पर भक्तजन को कौन रोक सका है। सब लगे हुए हैं अपना, कोई बिली चढ़ा रहा है, कोई कुछ कर रहा है और सब उसी में लगे हुए थे। और वहाँ अमरनाथ बाबा के दर्शन करने, उन्हें अपने कैमरा में कैद करने में सब लगे हुए थे कि मतलब इतना प्यारा वातावरण निर्माण हो गया था कि शिवमय पूरा वातावरण हो गया था और बहुत ही आनंद आया हमें। शिवरात्रि के भजन चल रहे थे और वहाँ सब लगे हुए थे। एक बाजू भजन संध्या का भी प्रोग्राम था और यहाँ अमरनाथ बाबा का डेकोरेशन भी कंप्लीट हो चुका हुआ था। तो सभी लगे हुए थे, सब कैप्चर कर रहे थे। हम भी वीडियो बनाने लगे कि भाई ये मनमोहक सा, ये इतने सुंदर अमरनाथ बाबा के जो दर्शन हैं, मैं अपने दोस्तों को भी दिखा सकूँ। तो हमारे जो मंदिर है महादेव का, श्री कैलाशपति महादेव के नाम से वहाँ पे शिवलिंग को स्थापित किया गया है। तो अब बहुत ही मतलब हमेशा फंक्शन सावन का महीना हो या रोज़ ही सब जल चढ़ाने जाते रहते हैं और बहुत ही, बहुत अच्छे आयोजन होते रहते हैं और बहुत ही अच्छा सा वातावरण आज तो बना हुआ था। सभी लोग बहुत उत्साह में थे और ओम नमः शिवाय की धुन चल रही थी और महाराज जी ने आरती स्टार्ट कर दी, फिर सबने आरती की और फिर आरती चल रही थी। उसके बाद सब दर्शन करके प्रसाद का भी आयोजन रखा हुआ था और भांग का प्रसाद का वितरण भी होने वाला था।
नमामीशमीशाननिर्वाणरूपं विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपं निजं निर्गुणं निर्विकल्पं निरीहं चिदाकाशमाकाश वासं भजे।